Hello guys, welcome my YouTube channel Pari beauty parlour and silai boutique. तो गाइस आज हम सिखाएंगे ट्राउजर में इलास्टिक डालना। तो गाइस वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। तो ये देखिए, ये हमारा trouser रहा, इसी में हम इलास्टिक डाल लेंगे। तो ये हमने इलास्टिक ले लिया है। तो गाइस देखिए, जितनी आपकी कमर हो, तो देखिए जितनी आपकी कमर हो उसी के हिसाब से यहाँ इलास्टिक कट करें। तो गाइस हमारी कमर का मेजरमेंट साढ़े बत्तीस इंच है। तो यहाँ देखिए हमने साढ़े बत्तीस इंच इलास्टिक कट किया। तो गाइस जितनी आपकी कमर हो, इंची टेप से राउंड से मेजरमेंट लें कमर का, तो जितना हो तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ हमने इलास्टिक को कट कर दिया है। तो यहाँ देखिए हमने इलास्टिक को डबल फोल्ड किया। अब इसका मेजरमेंट लेंगे तो देखिए गाइस यहाँ हमारा डबल में देखिए गाइस यहाँ सोलह इंच दो पॉइंट आया। अगर इसको सिंगल में नापेंगे तो ये साढ़े बत्तीस इंच है। तो देखिए गाइस इसे हमने सिंगल कर लिया, इलास्टिक को सिंगल कर लिया। अब यहाँ देखिए इसमें फोर इंच हम माइनस करेंगे, क्योंकि गाइस इलास्टिक हमारा खिंचेगा तो यहाँ हम माइनस कर, कर देंगे। अगर आपकी इलास्टिक में ज़्यादा खिंचाव हो तो आप साढ़े चार इंच कट कर दें, अगर कम खिंचाव हो तो चार इंच कट करें। तो देखिए गाइस यहाँ देखिए हमने इलास्टिक को डबल किया और इसका मेजरमेंट हम दिखाएंगे। तो देखिए ये हमारा चौदह इंच आया। अगर इसको सिंगल में नापेंगे तो ये हमारा अट्ठाईस इंच है। देखिए गाइस इस तरह से आप इलास्टिक से भी हम मेजरमेंट ले सकते हैं। इलास्टिक को कमर में फंसा लें, इस तरह से राउंड राउंड कमर में इसी तरह से फंसा लें और उसमें से चार इंच माइनस कर दें, कम कर दें चार इंच, तो आपका बिल्कुल एकदम सही आ जाएगा। यहाँ देखिए हमारा ये trouser रहा, इसी में हम इलास्टिक डालेंगे।
तो हमने देखिए इसको पलट दिया है लेफ़्ट साइड में, यानी कि इसको उल्टी साइड में हमने रख लिया है। तो देखिए गाइस, यहाँ हमारा ये पॉकेट लगा हुआ है, ऊपर तक हमारा पॉकेट लगा हुआ है नेफे तक। तो देखिए पॉकेट का हम फैब्रिक सहित यहाँ देखिए टर्न करेंगे, इसको पलट देंगे। तो हमारा मार्क लगा हुआ है। देखिए फिर भी हम आपको यहाँ नाप कर दिखाएंगे। तो देखिए गाइस, यहाँ हमारा टू इंच है। तो इसको एक बार फोल्ड करेंगे, दूसरी बार में यहाँ सिलाई लगाएंगे। तो गाइस यहाँ देखिए आप इलास्टिक से भी मेजरमेंट ले सकते हैं। तो इसके ऊपर जो हमारा ये नेफा नेफा बना हुआ है, इसी के ऊपर हम इलास्टिक रख लेंगे और इस तरह से हम लगभग इलास्टिक से हम फैब्रिक दो पॉइंट बढ़ा कर लेंगे। गाइस जब हम इसे इलास्टिक इसमें फंसाएं तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो गाइस अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हाँ गाइस, बेल आइकन ज़रूर से प्रेस करें, जिससे हम जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिलेगा। तो देखिए गाइस, अब यहाँ हम नेफे पर सिलाई चलाएंगे। तो गाइस देखिए यहाँ देखिए हम दूरी से यहाँ दूरी से पकड़ेंगे नेफे को, क्योंकि दूरी से अगर हम पकड़ेंगे तो इसमें झोल नहीं आएगा। जो हमारा नेफा बनाते समय जो झोल आता है वो नहीं आएगा। तो गैस अगर इस तरह से नेफा बनाएंगे तो झोल नहीं आएगा। जब भी नेफा बनाएं तो हम दूरी से इसे पकड़कर फोल्ड करेंगे और इसको स्टिच करेंगे। देखिए गाइस, अभी तक हमने ये फ्रंट वाले में ये गोट बनाया, ये नेफा बनाया जो फ्रंट वाला पार्ट है। अब ये बैक वाला हमारा पार्ट है तो इसमें हम नेफा बनाएंगे। तो देखिए गाइस, हमने कितनी दूरी से यहाँ पकड़ा है। देखिए इस तरह से यहाँ दूरी से एकदम पकड़कर इसको फोल्ड करेंगे।
तो यहाँ हमारी पट्टी में झोल नहीं आएगा। तो जो बिगनर्स लोग हों वो फ्री हाथों से यहाँ पट्टी ना बनाएं, पहले यहाँ मार्क कर लें स्केल से। पहले यहाँ जितना आप यहाँ मार्जिन के लिए लें, दो इंच डेढ़ इंच, उतने पर आप मार्क कर लें, तभी यहाँ फोल्ड करें, नहीं तो पट्टी कम ज़्यादा हो जाएगी। जब हम इसमें इलास्टिक डालेंगे तो अच्छे से सेट नहीं होगी। यहाँ देखिए गाइस, जो हमारे बीच में ये सिलाई लगी हुई है तो इसी को हम सिलाई, इसी के ऊपर हम इसको टर्न करेंगे। बिल्कुल एकदम सिलाई को सिलाई में मिलाते हुए यहाँ देखिए बिल्कुल हमने सिलाई में मिला लिया है इसको, तभी यहाँ फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाएंगे। तो गाइस ये हमारा बैक वाला पार्ट है, तो ये हमने टू इंच यहाँ मार्जिन लिया, इसको ज़्यादा कट किया बढ़ा के, क्योंकि ये पीछे वाला जो पार्ट होता है वो हमारा थोड़ा हैवी होता है, तो इसलिए जब भी हम ट्राउज़र की कटिंग करते हैं तो हम बढ़ाकर उसमें टू इंच की लूजिंग करते हैं, जिससे हम बैठते बैठते समय जिससे हमारे ट्राउज़र में खिंचाव ना आए पीछे की तरफ, ये खिंचे ना। तो गैस अगर थोड़ा बहुत यहाँ झोल आए भी तो हल्की सी यहाँ प्लेट्स प्लेट्स डाल लें। तो देखिए गैस यहाँ एक इंच हमने खुला छोड़ा क्योंकि इसमें हम इलास्टिक डालेंगे। अब ये हमारा इलास्टिक है तो इसमें हम पिन फंसाएंगे। अब ये जो हमारा एक इंच खुला है इसी में हम इसे फंसाएंगे। देखिए गाइस यहाँ देखिए हल्का हल्का फैब्रिक पीछे की साइड यहाँ खींचते जाएंगे फैब्रिक को इस तरह से। इस तरह से पूरे राउंड में हम इसी तरह से देखिए हमने पूरे राउंड राउंड यहाँ getis को फंसा लिया है।
तो यहाँ देखिए गाइस, हमारी दूसरी साइड भी इलास्टिक बाहर निकल आई, पिन को हटा दिया। अब दोनों साइड की हम इलास्टिक को यहाँ इस तरह से मिलाएंगे और इसको दोनों तरफ मिलाते हुए यहाँ इस पर सिलाई लगाएंगे। तो गाइस यहाँ डबल सिलाई लगाएंगे जिससे हमारी ये सिलाई खुले नहीं। देखिए गाइस, हम चारों तरफ फैब्रिक अपना बराबर से कर लेंगे। हैंड से इसको खिंचाव करेंगे, हाथों से फैब्रिक को खिंचाव करेंगे। देखिए गाइस, जो ये हमने जहाँ से इलास्टिक को डाला है वहाँ हमारा खुला है, तो हम सिलाई लगाएंगे। थोड़ा यहाँ खिंचाव करेंगे क्योंकि हमारा इलास्टिक पड़ गया है इसमें। तो गाइस देखिए, दोनों साइड इस तरह से पकड़कर हम राउंड राउंड खिंचाव करेंगे। इस तरह से हम झटक देंगे अपनी फैब्रिक को, तो हमारा फैब्रिक है बराबर से चारों तरफ आ जाएगा। तो देखिए गाइस, यहाँ देखिए हमारा फैब्रिक चारों तरफ बराबर हो गया। देखिए गाइस, यहाँ देखिए बिल्कुल एकदम प्लेट देखिए हमारी बराबर से चारों तरफ पड़ी हुई है इसमें। ये देखिए हमारी सीध-, सीधी साइड में ट्राउजर को रख लिया है। ये देखिए गाइस, यहाँ बीच की जो सिलाई लगी हुई है, पीछे की भी देखिए ये हमारा, हमारी बिल्कुल एकदम बराबर में लगी हुई है। अब इस पर हम सिलाई लगाएंगे जिससे हमारे ये गेटस जो इसमें इलास्टिक पड़ा हुआ है इधर उधर नहीं जाएगा। तो देखिए गाइस, यहाँ जो हमारी जो सिलाई लगी हुई वहीं से हम पकड़ेंगे, इसको हाथ में पकड़ लेंगे और पीछे की तरफ इसे खिंचाव करते हुए यहाँ हम स्टिच करेंगे, यहाँ हम सिलाई लगाएंगे। देखिए गाइस, यहाँ हैंड से पीछे की तरफ खींचते जाएंगे फैब्रिक को। देखिए गाइस, ये हमारी जो बीच की सिलाई लगी हुई है यहीं हम इसको पकड़ लेंगे और अपने हैंड से फैब्रिक को एकदम इक्वल करेंगे और एक हैंड से हम इसको पीछे की तरफ यहाँ खिंचाव करेंगे।
तो गाइस अपने हैंड से फैब्रिक को ठीक करते जाएं, संभालते जाएं और पीछे की तरफ इसे देखिए खूब खिंचाव करें। खिंचाव करते जाएंगे तभी ये हमारी सिलाई आएगी, तभी हमारी मशीन चलेगी। तो देखिए गाइस यहाँ हमने इसमें देखिए हमारा इलास्टिक कंप्लीट हो गया। इसमें देखिए ये हमारा लुक आया, दोनों साइड आपको दिखाएंगे। तो आज का वीडियो कैसा लगा गाइस? अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।